हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल ग्रोइंग स्टडी में। आज हम लोग समझेंगे artical 80, ठीक है, अनुच्छेद 80। आज इसको समझेंगे। 79 तक हम लोग क्या है कंप्लीट कर चुके हैं Indian polity में आर्टिकल, ठीक। पिछले वीडियो में 79 समझाया था क्या होता है 79, संसद संसद के बारे में 79, ठीक है, किन से मिलकर बनी होती है संसद, तो ये सब चीज़ अपन अच्छे से समझ चुके हैं डिटेल में, ठीक। और नई संसद का निर्माण हो रहा है, ठीक है, नई संसद बनाई जा रही है, अपनी जो पुरानी संसद है, ठीक है, मैंने उस वीडियो में नहीं बताया था, इसमें बता दे रहा हूँ कि नई संसद का निर्माण चालू है, बन रही है, ठीक है, 2022 के अंत तक बन जाएगी वो, ठीक, 22 या 2023 के शुरुआत तक बन जाएगी। क्यों बनाई जा रही है? क्योंकि जो सांसदों की संख्या और जो rajyasabha के सदस्य हैं उनकी संख्या क्या भविष्य में बढ़ेगी, ठीक है, पॉपुलेशन बढ़ रही है तो उसी के हिसाब से इनकी सांसदों की संख्या बनाई जाती है, ठीक है। तो प्रेजेंट में लोकसभा में कितने रह सकते हैं, कितने मैक्सिमम है, पाँच सौ बावन लोकसभा में सदस्य हो सकते हैं और rajyasabha में दो सौ पचास यानी कि ढाई सौ, ठीक है, ये प्रेजेंट में है, लेकिन आगे बढ़ेगी, ठीक है, तो उसकी सीटों को बढ़ाने के लिए जगह भी चाहिए, तो इसके लिए बढ़ा बड़ी बनाई जा रही है संसद, ठीक है। उसमें लगभग लोकसभा के कितने आठ सौ अट्ठासी के समथिंग सदस्य बैठ सकते हैं, इतनी बड़ी है, और rajyasabha के लगभग तीन सौ चौरासी पचासी के समथिंग, ठीक, ठीक है। तो ये इसीलिए बनाई जा रही है क्योंकि आगे जनसंख्या बढ़ेगी और जनसंख्या के हिसाब से सांसदों और rajyasabha के सदस्यों की संख्या भी बढ़ेगी, ठीक है, उसी के लिए बनाई जा रही है। और भी अच्छी उसमें फैसिलिटीज़ हैं पुरानी संसद भवन से, ठीक। तो ये है। तो आज अपन समझेंगे artical 80 rajyasabha, ठीक है। और M.P Gk- की सीरीज चल रही है, उसकी भी लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, और Indian polity की सीरीज चली रही है, ठीक है, उसकी भी लिंक मिल जाएगी। तो आज अपन समझेंगे rajyasabha, ठीक है, rajyasabha क्या होती है, क्या है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बन जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। रा-, rajyasabha से वो artical 80 में है और लोकसभा से ही बनते हैं, तो लोकसभा कहाँ 81 में है, ठीक है, उसे अपन आगे समझेंगे, ठीक। तो rajyasabha देखो, ठीक, rajyasabha क्या है, मैंने संसद में बताया था कि जो संसद मिलकर बनी होती है वो लोकसभा और rajyasabha और प्रेसिडेंट, ठीक है, इन तीनों से मिलकर बनी होती है, पिछले वीडियो में बताया था, ठीक। तो rajyasabha क्या है, इसे बोलते हैं उच्च सदन यानी कि अपर हाउस, और जो लोकसभा है उसे बोलते हैं लोअर हाउस, ठीक है, निम्न सदन, याद रखना, ठीक। उसको लोकसभा में अच्छे से समझाएंगे आगे। तो यहाँ पर क्या है, rajyasabha, इसे बोलते हैं उच्च सदन, अपर हाउस, याद रखना, ठीक है। क्वेश्चन बन जाता है नॉर्मल, पूछ लिया जाता है एग्जाम में, ठीक। तो इसे बोलते हैं उच्च सदन, और क्या बोलते हैं इसे, स्थायी सदन, ये याद रखना। ये क्वेश्चन बन जाता है कि rajyasabha स्थायी सदन है कि अस्थायी सदन है, तो ये स्थायी सदन है। स्थायी सदन का मतलब क्या होता है, ये भंग नहीं होती, ठीक है। जैसे लोकसभा क्या है, हर पाँच साल में भंग की जाती है, चुनाव होते हैं, ठीक है, तो उसे उसे चुनाव होने से पहले उसे ख़त्म कर दिया जाता है, भंग कर दिया जाता है, ठीक है। लेकिन ये rajyasabha में ऐसा कुछ नहीं है, इसमें कोई वो नहीं है कि पाँच साल या दस साल बाद इसे भंग नहीं, ये स्थायी सदन है, ठीक है। ये याद रखना, यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ये rajyasabha स्थायी सदन है, ठीक है। आगे देखो, rajyasabha में अधिकतम सदस्य कितने निर्धारित हैं, मतलब कितने आ सकते हैं, 250, ठीक है। 250 सदस्य क्या हैं rajyasabha में मैक्सिमम हो सकते हैं, ठीक है। अब 250 कहाँ कहाँ से आएंगे वो देखो, उसमें से 238 हैं वो आएंगे स्टेट और यूनियन टेरिटरी यानी कि राज्यों से और केंद्र शासित प्रदेशों से, और जो 12 हैं वो कौन करता है, वो प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है, ठीक है। जो 12 सदस्य हैं उनको नॉमिनेट करता है प्रेसिडेंट, ठीक है। याद रखना ये क्वेश्चन बनता है, ठीक है, कि rajyasabha में प्रधान वो सॉरी प्रेसिडेंट द्वारा कितने लोग नॉमिनेट किए जाते हैं, तो 12, ठीक है, याद रखना। या ऐसे पूछा जाता है किसके द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं, तो प्रेसिडेंट, ठीक है, तो याद रखना। तो 238 होगा स्टेट और यूनियन टेरिटरीज से और 12 हुए प्रेसिडेंट के द्वारा नॉमिनेटेड, तो हो गए टोटल 250, ठीक है। आइए जो 12 होते हैं सदस्य, इनको याद रखना, यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ये कहाँ से लिए जाते हैं, किस फील्ड से आते हैं, हर फील्ड से नहीं आते हैं, ठीक है, कहीं से भी नहीं लिए जाते हैं, ठीक। तो ये होते हैं आर्ट, कला, साइंस यानी कि विज्ञान, ठीक है, लिटरेचर यानी कि साहित्य से, और सोशल सर्विस यानी कि समाज सेवा से, ठीक है। इन चार जगहों से यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ठीक है। ऑप्शन दे दिया जाएगा कि इनमें से जो 12 सदस्य होते हैं इनमें से किसमें से नॉमिनेट नहीं किए जाते। ऑप्शन में होगा आर्ट होगा, साइंस होगा, लिटरेचर होगा, और एक ऑप्शन दे देंगे स्पोर्ट्स, ठीक है। तो स्पोर्ट्स नहीं होता है, सोशल सर्विस होता है, ठीक है। लेकिन जो मैरी कॉम है अभी प्रेजेंट में rajyasabha के सदस्य, उन्हें नॉमिनेट किया गया है प्रेसिडेंट द्वारा, तो वो स्पोर्ट्स से नहीं है, ठीक है, उनका आर्ट से संबंध है। स्पोर्ट्स क्या है, एक आर्ट, ठीक है, तो आर्ट से उनका संबंध है, इसीलिए लिए। ऐसे सचिन तेंदुलकर थे, ठीक है, rajyasabha के सदस्य, तो वो भी ठीक, या वो सोशल सर्विस से भी आ सकते हैं, उन्होंने सोशल समाज सेवा की है तो इसलिए। स्पोर्ट का कोई कोटा नहीं होता है यहाँ पर, ठीक है, याद रखना, क्योंकि लोगों को लगता है कि सचिन तेंदुलकर भी हैं, रहे थे सदस्य, और प्रेजेंट में मैरी कॉम भी हैं, वो भी स्पोर्ट्स हैं, ठीक है। तो याद रखना, यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखना, ठीक है। आगे देखो, वर्तमान में 245 सदस्य हैं, ठीक है। मैक्सिमम कितने होने चाहिए, 250 मैंने बताया, लेकिन प्रेजेंट में कितने हैं, 245 अभी rajyasabha में सदस्य हैं, ठीक है, 5 खाली सीटें, तो उसको अपन को ध्यान नहीं देना। लेकिन अब 245 है तो उनमें से दो सौ उनतीस हैं वो स्टेट से हैं, और 4 जो अभी प्रेजेंट में यो केंद्र शासित प्रदेश से हैं, और 12 हैं वो तो नॉमिनेटेड होते ही हैं, ठीक है, तो ये याद रखना।
ठीक, अब ये सदस्य जो होते हैं वो कैसे कैसे मतलब जाते हैं rajyasabha में, ठीक है। तो जो विधायिका होती है यानी कि विधानसभा होती है, सॉरी विधानसभा होती है जो राज्यों की, ठीक है, वहाँ से सिलेक्ट किए जाते हैं सदस्य। कैसे किए जाते हैं? अपन तो इनको चुनते नहीं है, इनका इलेक्शन तो अपन करते नहीं, वोट डालते नहीं है rajyasabha के सदस्यों के लिए। अपन तो लोकसभा के यानी कि सांसद का वोट डालते हैं लोकसभा के सदस्यों के लिए, rajyasabha के सदस्यों के लिए अपन वोट नहीं डालते। तो ये लोग कहाँ से आते हैं? तो ये लोग आते हैं जो विधानसभा होती है, अपन विधायक बनाते हैं राज्यों में, ठीक है, वहाँ से जो लोग होते हैं, जैसे प्रेजेंट मान लो क्या है एमपी में, एमपी में 230 है, ठीक है, 230 प्रेजेंट में क्या विधायक है यानी विधानसभा, विधानसभा में सदस्य हैं 230। तो इन्हीं 230 में से क्या होता है, और rajyasabha की कितनी सीटें हैं एमपी में? 11, ठीक है, तो 11 सीटें। तो क्या होता है, तो जो 230 सदस्य यानी कि विधायक हैं, ठीक है, विधान विधानसभा में, वो ही क्या करेंगे, 11 को पहुंचाएंगे rajyasabha में, ठीक है, वोटिंग करके, ठीक है। राष्ट्रपति का चुनाव होता है उसमें भी एक वोटिंग होती है, ठीक है, अनुपातिक एकल प्रणाली पद्धति से, ठीक है। तो उसको अपन को डिटेल में नहीं समझना है कि कैसे होता है, बस इतना याद रखो जो विधायक होते हैं, जो विधानसभा के सदस्य होते हैं, उन्हीं में से जाते हैं, ठीक है। तो वो 11 लोगों को वोटिंग करके पहुंचाएंगे, ठीक है। एक विधायक का अलग एक वैल्यू होता है, एक वोट की वैल्यू होती है, ठीक है, उसके हिसाब से रहते हैं, ठीक है। जिसके पास ज़्यादा वोट रहेंगे वो सिस्टम रहता है। तो वहाँ से 11 सदस्य चले जाएंगे कहाँ पर, rajyasabha में। ऐसे ही हर स्टेट में होता है, ठीक है, ऐसे ही हर स्टेट में होता है। वहाँ के जो सदस्य होते हैं विधानसभा के, ठीक, चाहे यूपी हो, यूपी में कितने 31 सदस्य सबसे ज़्यादा यूपी से ही आते हैं rajyasabha में, 31, ठीक है। तो वहाँ की जो विधानसभा, वहाँ के जो सदस्य होंगे, ठीक है, वहीं से उनको इलेक्ट किया जाएगा 31 लोगों को, ठीक है, अंदर ही अंदर वहाँ पे इलेक्शन होंगे, ठीक है, वोटिंग होगी उनकी प्रणाली के द्वारा, ठीक। तो वहाँ से जाके सिलेक्ट होके जाएंगे वो rajyasabha में। ऐसे हर स्टेट से जाते हैं, ठीक है, अपन इनको नहीं पहुँचाते। जैसे प्रेसिडेंट है तो प्रेसिडेंट का अपन इलेक्शन नहीं करते डायरेक्ट, ठीक है, अपन तो लोकसभा के सदस्यों का ही बस ओनली करते हैं, ठीक है, जिससे क्या होता है, लेकिन अपन प्रेसिडेंट का कभी वोट नहीं डाला, तो प्रेसिडेंट का भी इलेक्शन ऐसे ही होता है, ठीक है। जो सांसद होते हैं, ठीक है, rajyasabha लोग, तो वो वो ही क्या करते हैं, प्रेसिडेंट का करते हैं, ठीक है, इलेक्शन के लिए वोट करते हैं, ठीक है, उनकी एक वोट की वैल्यू होती है, बस वही सिस्टम यहाँ पर है rajyasabha के लिए, सदस्यों के लिए, ठीक। तो ये याद रखना नॉर्मल नॉलेज के लिए, ठीक है। तो जो rajyasabha के होते हैं सदस्य, वो कहाँ से जाते हैं, विधानसभा यानी कि राज्यों की जो विधानसभा होती है वहीं के सदस्य उनको वोट करके पहुंचाते हैं, ठीक है।
वो वोट की उनकी पूरी एक प्रोसेस रहती है लंबी, ठीक है। तो उसको अपन को ज़्यादा डिटेल में नहीं समझना क्या कैसे होता है, क्या एक वोट की वैल्यू होती है, ठीक है। नॉर्मल अभी इतना समझो, ठीक। तो ऐसे जाते हैं सदस्य, याद रखना ये राज्यों। लेकिन क्या हुआ है, जो केंद्र शासित प्रदेश है जैसे दिल्ली है, पांडिचेरी है, ठीक है, यहाँ से भी सदस्य जाते हैं, मैंने बताया था केंद्र शासित प्रदेश से भी आते हैं, ठीक है। अंडमान निकोबार है और लक्षद्वीप वगैरह यहाँ से नहीं जाते क्योंकि यहाँ पर जनसंख्या कम है, ठीक है। और जितने भी जो सीटें होती है rajyasabha की वो जनसंख्या के अकॉर्डिंग होती हैं। जैसे यूपी में सबसे ज़्यादा जनसंख्या है तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा सीटें हैं rajyasabha की इकतीस, ठीक है। एमपी में उससे कम है, ग्यारह है, ठीक है। महाराष्ट्र में अठारह या उन्नीस है। यहाँ जनसंख्या के अकॉर्डिंग rajyasabha के सदस्यों की सीटें निर्धारित की जाती, चाहे वो लोकसभा हो या rajyasabha, ठीक है। तो ये याद रखना। तो ऐसे ही यूनियन टेरिटरी में हो जाएगा। तो यूनियन टेरिटरी में क्या होता है, जैसे लक्षद्वीप है, वहाँ की जनसंख्या बहुत ही कम है, अंडमान निकोबार है तो वहाँ से सदस्य आते ही नहीं है, ठीक है, कहाँ पर लोग उसमें rajyasabha में, तो याद रखना, ठीक है। दिल्ली और पांडिचेरी से आते हैं, लेकिन दिल्ली और पांडिचेरी की जो विधानसभा है, क्योंकि दो ही दो ही यूटी हैं जहाँ पर विधानसभा है, एक है यहाँ पर मुख्यमंत्री होते हैं, एक है दिल्ली और एक है पांडिचेरी, ठीक है। और बाकी जो हैं अपने छः यूनियन टेरिटरी, ठीक है। और जो जम्मू कश्मीर है वहाँ पर आई विधानसभा, क्योंकि वो वहाँ पर चल रहा है प्रोसेस, तो वो भी हो जाएगी तब उसमें भी आ जाएगी, ठीक है, ये प्रोसेस। लेकिन अभी फ़िलहाल क्या है, दिल्ली और पांडिचेरी में। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ के जो विधानसभा के सदस्य होते हैं वो नहीं पहुँचाते, ये याद रखना, ठीक है। जैसे मैंने बताया था विधानसभा के यूपी से एमपी से वही सदस्य क्या करते हैं, चुनाव करते हैं और अपने सीटों को rajyasabha में पहुँचाते हैं, ठीक है। लेकिन यूटी में ऐसा नहीं होता है, दिल्ली और पांडिचेरी में वहाँ पर अलग से वो होती है, वहाँ से चुन के बने भेजे जाते हैं। जो विधानसभा के सदस्य होते हैं वो नहीं चुनते, ठीक है, याद रखना। ये क्वेश्चन बन जाएगा अगर हाई लेवल का क्वेश्चन पूछा गया तो, ठीक है। तो जो यूटी से आते हैं rajyasabha के सदस्य, उनके जो विधानसभा होती है उनके सदस्य नहीं चुनते हैं, ठीक है, नहीं वोटिंग करते हैं, उनके लिए अलग से सिस्टम रहता है, वहाँ से फिर जाते हैं वो rajyasabha में सदस्य, याद रखना, ठीक, क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। तो ये समझ में आया कि rajyasabha में सदस्य कैसे जाते हैं, ठीक है, कितने हैं प्रेजेंट में, 245 क्वेश्चन बन सकता है, ठीक। आगे देखो, अब जो इनके सदस्य इनका कार्यकाल कितना होता है, तो ये याद रखना इंपॉर्टेंट है, कार्यकाल होता है छः वर्ष, ठीक है, छः वर्ष का कार्यकाल होता है। लोकसभा के जो सदस्य होते हैं, विधानसभा के जो सदस्य होते हैं उनका होता है पाँच साल, ठीक है। तो याद रखना, कंफ्यूज नहीं होता। लेकिन rajyasabha के जो सदस्य होते हैं वो छः साल के लिए होते हैं, याद रखना, ठीक है। ये क्वेश्चन बनता है एग्जाम में, ठीक। आगे देखो, और प्रत्येक दो वर्ष में, यानी कि प्रत्येक दो वर्ष में एक बटा तीन के यानी कि एक तिहाई सदस्य निकल जाते हैं, ठीक है। जैसे किसी का कार्यकाल छः साल का हो गया, ठीक है, तो हर दो साल में क्या होता है, एक बटे तीन सदस्यों के छः साल कार्य पूरा हो गया तो वो निकल जाएंगे, ठीक है। समझ रहे हैं यहाँ पर क्या बात कही है कि दो वर्ष में, प्रत्येक दो वर्ष में एक बटा तीन यानी कि सौ सदस्य हैं, ठीक है। तो हर दो साल में कितने निकल जाएंगे, तैंतीस, चौंतीस, ठीक है, एक बटा तीन हिस्सा निकल जाएंगे हर दो साल में, क्योंकि उनका टाइम पीरियड छः साल हो गया होगा, ठीक है। फिर नए आएंगे, ठीक है, तो उनका ऐसा प्रोसेस चलता रहेगा। फिर नए आएंगे तो ऐसे ही दो साल बाद किसी और का हो जाएगा, फिर अगले दो साल बाद जो नए आए फिर उनका हर कुछ साल बाद, छः साल बाद उनको भी निकाल दिया है। तो वही बोल रहे हैं, तो ये क्वेश्चन बन जाता है कि प्रत्येक दो वर्ष में, ये याद रखना कितने बढ़ते हैं, प्रत्येक दो वर्ष में कितने एक बटा तीन यानी कि तैंतीस परसेंट सदस्य निकल जाते हैं rajyasabha से। याद रखना ये क्वेश्चन यहाँ से बनता है एग्जाम में, ठीक है। और rajyasabha के जो सदस्यों की उम्र होती है कम से कम कितनी होनी चाहिए, तीस वर्ष, तभी rajyasabha के सदस्य बन सकते हो, ठीक है, ठीक, याद रखना ये भी क्वेश्चन बन जाता है। और rajyasabha का सभापति कौन होता है, तो ये होते हैं वाइस प्रेसिडेंट। मैंने वाइस प्रेसिडेंटों का वीडियो बनाया, डिटेल में समझाया, वहाँ पर भी मैंने बताया था कि rajyasabha का जो सभापति होता है वो वाइस प्रेसिडेंट होता है, ठीक है, उपराष्ट्रपति होता है। और इसी की सैलरी मिलती है किसको, उपराष्ट्रपति को, ना कि उपराष्ट्रपति के पद की उसे सैलरी मिलती है। मैंने ये सब बता दिया था, ठीक है, जब उपराष्ट्रपति समझाया था, ठीक है। तो ये याद रखना। तो वाइस प्रेसिडेंट क्या होता है, rajyasabha का सभापति होता है, ठीक है, ठीक। और इनके जो सदस्य होते हैं उनके फिर योग्यताएं वगैरह वही सब चीज़ें, वो पागल ना हो, ठीक है, दिवालिया घोषित ना हो, ये सब चीज़ें रहती हैं नॉर्मल, तो उसको अपन को कुछ समझना नहीं है, ठीक है। तो याद रखना यहाँ से ये क्वेश्चन बन जाएंगे। कार्यकाल छः वर्ष का होता है और प्रत्येक दो वर्ष में एक बटा तीन सदस्य निकल जाते हैं। उम्र कितनी होनी चाहिए, कम से कम तीस वर्ष, और वाइस प्रेसिडेंट rajyasabha का सभापति होता है, ठीक है, ठीक। तो याद रखना एक इनका महासचिव भी होता है, ठीक है, rajyasabha का महासचिव होता है जो आईएएस अधिकारी का लेवल का अधिकारी होता है, ठीक है, महासचिव, तो वो भी होता है एक महासचिव, ठीक है, याद रखना। तो वेंकैया नायडू क्या है, उपराष्ट्रपति हैं प्रेजेंट में, तो वो क्या है, rajyasabha के सभापति हैं प्रेजेंट में, ठीक है, याद रखना, ठीक। तो यहाँ से क्या है, ये क्वेश्चन बन जाएंगे, तो इनको समझ लेना, अच्छे से देख लेना, ठीक है। स्थायी सदन है, ये क्वेश्चन बनता है, ठीक। कहाँ से लिए जाते हैं, बारह लिए जाते हैं, आर्ट, साइंस, लिटरेचर और सोशल सर्विस, प्रेसिडेंट के द्वारा नॉमिनेटेड, ठीक है, नामित, हिंदी में बोलते हैं नामित, मनोनीत करना, ठीक है। तो ये सब प्रेजेंट में कितने हैं, दो सौ पैंतालीस सदस्य हैं। तो ये सब चीज़ें हैं, तो यहाँ से क्या है, क्वेश्चन बन जाएंगे, ठीक है। और इसका एक आर्टिकल और भी है, एट्टी फोर आर्टिकल है, तो वहाँ पे यही राष्ट्र इसके सदस्यों के बारे में बताइए, क्या मतलब पागल नहीं होना चाहिए, ये सब चीज़ें, ठीक है, इतनी उम्र होना चाहिए, भारत का नागरिक होना चाहिए, वो सब चीज़ें बताई गई हैं, ठीक। तो rajyasabha किस आर्टिकल में, artical 80 में, ठीक है। अब आगे क्या है, 81, उसमें क्या है, लोकसभा, ठीक है। तो rajyasabha और लोकसभा यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो इसको डिटेल में अपन समझेंगे।
तो आज अपन क्या rajyasabha क्या कंप्लीट कर चुके हैं, यहाँ से जितने भी क्वेश्चन बनेंगे मैंने सब बता दिए, ठीक है। इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर लिखे हुए हैं, मैंने सब वो बता दिए, यहाँ से क्वेश्चन बन जाएंगे, ठीक है। अगर इसमें और कुछ भी रह गया तो आगे जो वीडियो बनाएंगे लोकसभा का, ठीक, तो उसमें मैं बता दूंगा, ठीक है। अगर इसमें rajyasabha में कुछ छूट गया है तो, ठीक। तो artical 81 क्या है, लोकसभा से संबंधित है, वहाँ से भी क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।